पिस्ता जरूर खाया होगा नवश्कार मैं हूँ मुहमद आसिव दुलार और आप देख रहा है निउस्टेम नीशन ये खास पेशकश सेहत नामा आयुरवेद में पिस्ते के बहुत सारे गुड़ बताए गए है कई जगा इसे दबाओं की तरह भी इस्तिमाल किया जाता है डाइटिंग करने वाले लोग पिस्ते का सेवन करते है पिस्ते में फाइबर, कार्बो हाइडरेड, इम्मेनो एसिड और फैट होता है जो ना सिर्दर्द, मुगी दुरगंद, दस्ट और खुजरी में फाइदे मन्द है बलकि कमजोरी दूर करने के साथ-साथ याददाश्ट को भी तीस करने में मदद करता है इसका इस्तेवाल मेवे की तरह भी किया जाता है आजकल की तनाओ भरी जिंदिगी में सिर्दर्द एक आम भीमारी हो चली है कंप्यूटर पे काम करने से भी सिर में दर्द होने लगता है पिस्ते के गोड़ सिर दर्द को काफी हद तक ठीक कर देते हैं सिर के जूओं की परिशानी में पिस्ता बहुत फायदे मंद होता है आजकल कई लोग जटे बाल, बेजान बाल और रूखे बालों से परिशान है ऐसे में पिस्ता आपके लिए वर्दान साबित हो सकता है पिस्ते की छाल से काढ़ा बनाएं और उससे सिर धोएं इससे सिर के बाल मजबूत होते हैं और जूँ से भी निजात मिलती है अगर किसी के मुग से दुरगंद आती है तो पिस्ता उससे निजात दिलाने में काफी कारगर साबित हो सकता है अकसर खान पान में गलती होने पर पेट में गलबली हो जाती है और उससे मुग से भदबू आने लगती है कभी-कभी मसूलों की विमारी की वज़ा से भी ऐसी समस्या हो सकती है लेकिन पिस्ते के पॉस्टिक गुण मोह के दुर्गन से आपको छुटकारा दिला सकते हैं इसके लिए आपको सिर्फ पिस्ते को अच्छी तरह से चबा-चबा कर खाना है बवसीर के मरीजों के लिए पिस्ता रामबाढ है बवसीर में अगर खुण आ रहा है तो उससे काफी दर्द भी होता है इस दर्द से चुटकारा पाने के लिए आप पिस्ते का सेवन कर सकते हैं पिष्टा जितना टेस्टी है उतना ही फाइदे मन भी और उतना ही पॉस्टिक लेकिन अगर आप पिष्टे के और शुदिये गुड़ों हासिल करना चाहते हैं तो उससे पहले आप वो किसी डॉक्टर सला से जरूर लेनी चाहिए आपका हमारी पिष्ट कैसी लगी इसके बारे में कमेंट शेक्शन में ज़रूर बताएं अगर आप हमारी यह खबर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो उसको लाइक और फालो करें